एक अच्छा सा 3 बेडरूम का house design, 3 bedroom, उसमें से दो बेडरूम के साथ दो अटैच टॉयलेट बाथरूम, एक बेडरूम रहेगा तो कॉमन एक टॉयलेट बाथरूम बाहर रहेगा, अटैच दो बेडरूम के साथ और एक कॉमन, साथ में रहेगा किचन, टॉयलेट बाथरूम। बाहर वॉल 125 mm हम नहीं किया है, 10 इंच का वॉल इस्तेमाल किया है, 250 mm। आप चाहे तो आपके हिसाब से आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं बिल्डिंग डिज़ाइन। देखिए सब कुछ डिपेंड करते हैं आपके ऊपर, क्योंकि बिल्डिंग एक बार आप बनाएंगे तो आप एक बार देख लीजिए, आपको अगर अच्छा लगता है तो आप देख के घर बना सकते हैं, नहीं तो आप इसको मॉडिफाई करके आपके हिसाब से आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपका घर का डिज़ाइन आपके हिसाब से बनेगा, ठीक है। हम सिर्फ आपके साथ एक अच्छा सा डिज़ाइन करके दिखाने के लिए इधर डिज़ाइन किया है। ऐसा कोई बात नहीं है कि आपको ऐसे ही डिज़ाइन देख के घर बनाना पड़ेगा, आप इसमें से थोड़ा सा नॉलेज ले सकते हैं, ठीक है। कैसे आपको घर का नक्शा बनाना है तो आप एक बार देख लीजिए। तो देखिए जो डिज़ाइन हमने किया है इसके अंदर हमने 3 बेडरूम के साथ डिज़ाइन किया है। इसका फ्रंट का जो पार्ट है ऐसे रहेगा। तो फ्रंट में हम एक लेफ्ट साइड में एक बेडरूम और राइट साइड में किचन, तो बेडरूम किचन ऐसे हमने इसके अंदर रखा है। ओके, तो देखिए आप चाहे तो इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो बाकी जो बिल्डिंग का जो पॉइंट रहेगा, जो टेक्निकल डिटेल्स रहेगा, तो हम इस डिज़ाइन के साथ आपको करके दिखाएंगे। तो चलिए इसको हमने कर दिया है GLPL का पार्ट। ओके, आ, तो साथ में हमें और भी कुछ ऐड करना पड़ेगा, जैसे कि साइड में कुछ विंडो वगैरह चाहिए। तो चलिए हम इसको रेडी करते हैं। तो इसको भी हमने 4 फीट 6 इंच टेप रख के इसको भी ड्रॉ करेंगे। तो ऐसे एक डिज़ाइन बनाने के बाद आपको कि, क्या आउटपुट मिलेगा देखिए एक बार। बाहर अंदर मैक्सिमम जितना वॉल आपको दिखाई दे रहे हैं, हम 250 mm का वॉल इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो 230 mm का वॉल इस्तेमाल कर सकते हैं, 230 mm का, ठीक है। तो इधर देखिए हम 4 फीट 6 इंच तो इधर हम ऐड करने के बाद इधर भी हम विंडो ऐड करेंगे। तो देखिए आप चाहे तो आपके हिसाब से आप विंडो ऐड कर सकते हैं। तो बाकी जो डिज़ाइन के अंदर जो विंडो आपको दिखाई दे रहा है ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर। आप चाहे तो इसको इसके अंदर विंडो ऐड रिमूव सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो चलिए हम उसके बाद इसके अंदर और एक चीज़ ऐड करते हैं जो इसका स्टेयर एरिया, ठीक है। देखिए फर्नीचर सेट करके एक एक सिंपल सा थ्री डी डिज़ाइन कंप्लीट किया है। तो इसमें आपको कुछ इधर सोफ़ा सेट, इधर एक डाइनिंग टेबल सेट, इधर एक dining table, sofa, stair, kitchen room, bedroom. देखिए पीछे दो बेडरूम, बेडरूम के साथ अटैच टॉयलेट बाथरूम, बेडरूम के साथ अटैच टॉयलेट बाथरूम। तो आपको अगर टॉयलेट बाथरूम अटैच चाहिए तो आपके लिए बहुत ही सुविधा होगा, क्योंकि देखिए इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं अटैच बेडरूम के साथ टॉयलेट के हिसाब से, टॉयलेट बाथरूम के हिसाब से, ठीक है। देखिए और एक चीज़ जो है इधर एक बेडरूम, बाहर से अगर गेस्ट आपके घर के अंदर आएंगे, आपके घर में आएंगे तो उसको एक टॉयलेट चाहिए, बाथरूम चाहिए। वो ये जो घर है इसका जो बाथरूम लैट्रिन है इसको तो इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए आपको एक यहाँ पर एक हमने सुविधा दिया है जो है इधर एक टॉयलेट बाथरूम रेडी करके रखा है, ठीक है। देखिए आप इसको जो अरेंजमेंट यहाँ पर हमने किया है थ्री डी डिज़ाइन के साथ, तो आप इसको मॉडिफाई करके आपके हिसाब से आप भी इसको चेंज कर सकते हैं। आपको लगता है इधर नहीं इधर चाहिए तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि देखिए डिज़ाइन होता है आपका प्लॉट कैसे रहेगा उसके ऊपर डिपेंड करके, तो इसलिए हमने जो डिज़ाइन किया है हमने थोड़ा सा इसके अंदर जो डिज़ाइन है इसको हमने रेडी किया है। तो बाहर अंदर जितना भी वॉल यहाँ पर हमने 10 इंच का वॉल इस्तेमाल किया है। कॉलम कितना है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen numbers column हमने इधर इस्तेमाल किया। तो देखिए ये जो प्ले जो प्लान है जो 16 नंबर कॉलम इधर हमने इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो इससे कम आपको करने नहीं करना है क्योंकि बिल्डिंग का जो स्ट्रेंथ है कम हो जाएगा, इसका जो मजबूती है वो भी कम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम इसका टू डी ड्राइंग आपके साथ शेयर करके दिखाते हैं जिसके अंदर आपको पूरा मेजरमेंट मिल जाएगा। तो फर्स्ट कुछ टेक्स्ट ऐड करना है हमें, तो टेक्स्ट ऐड करने, करने के बाद मेजरमेंट ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। ड्राइंग के अंदर ड्रॉ करना पड़ेगा। तो बेडरूम 3 रहेगा, इसके बाद बाथ एंड लेट्रिन, ओके। उसके बाद टॉयलेट एंड लैट्रिन दोनों रूम के साथ दोनों अटैच रहेगा। उसके बाद L I V I N G living and sorry living plus living plus dining okay D I N I N G dining. देखिए आप इधर लिविंग डाइनिंग कर सकते हैं, ठीक है। स्टेयर तो इधर रहेगा। उसके बाद kitchen, K I T C H N kitchen, तो किचन आप इधर शो कर दीजिए। उसके बाद देखिए A C T T I N G sitting, sitting room, तो सिटिंग रूम आपको पहले मिल जाएगा। तो आप ऐसे करके डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उसके बाद मेज़रमेंट, रूम का जो मेज़रमेंट देखिए 11 feet 3 by 12 feet, 11 feet by 12 feet, 12 feet okay. Toilet bathroom 4 feet by 8 feet 2, दो टॉयलेट बाथरूम अटैच रहेगा रूम के साथ। 5 फीट 3 बाई 11 फीट का एक बड़ा सा बाथ लैट्रिन। तो पहले वाला जो फ्रंट का बेडरूम है इधर 12 फीट 8 बाई 11 फीट 3। उसके बाद देखिए 8 फीट, इधर 8 फीट, इधर 6 फीट ऐसे गैप रहेगा। तो सिटिंग रूम हमने एक अच्छा सा हॉल रूम के हिसाब से रखा है 12 फीट 8 बाई 11 फीट 5। तो आपको देखिए सब अच्छा सा बढ़िया सा इधर एक हॉल रूम भी मिल जाएगा। तो चलिए इसका मेजरमेंट एक, एक बार हम दिखाते हैं। इधर 23 फीट 3 इंच और इधर देखिए 11 फीट। और स्टेयर का जगह आप लीजिए, इधर इधर भी आपके स्टेयर का जगह ले सकते हैं। उसके बाद स्टेयर का ट्रेड इधर ऐसा रहेगा 3 फीट का ओके। ओवरऑल जो बिल्डिंग का distance 34 by 39 feet okay. तो टोटल स्क्वायर फीट इसका कितना आएगा, 34 into thirty nine, total 1326 square feet. तो आपके पास अगर वन थ्री फाइव जीरो या one four double zero, one five double zero का अगर कोई भी प्लॉट एरिया है तो आप ऐसे डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसका टोटल खर्चा कितना आएगा, हम इसके साथ 1850 पर स्क्वायर फीट में मिनिमम खर्चा जो है हम इधर रखेंगे twenty four lakh fifty three thousand one hundred rupees तक खर्चा आ जाएगा। ऐसे डिज़ाइन में आपको 3 बेडरूम का डिज़ाइन मिलेगा। आपको अगर कोई भी आ, पूजा रूम चाहिए तो आप इस कॉर्नर पर पूजा रूम ऐड कर सकते हैं।